Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 76 साइंस सब्जेक्ट की है बेटा, 9th class के बच्चों के लिए है, 22 तारीख की है, ठीक है, जिसमें हम पढ़ेंगे why do we fall ill, मतलब हम बीमार क्यों पड़ते हैं, ठीक है। और इसमें मीन्स ऑफ स्प्रेड यानी कि फैलने के, रोगों को फैलने के तरीके जानेंगे। तो वो पूछ रहा है ज्ञान जिज्ञासा दीदी, we have learn about disease, तो हमने बीमारियों के बारे में पढ़ा था, but how do a disease is spread, परंतु जो डिजीज़ है वो किस तरीके से फैलती है ये तो हमने जाना ही नहीं। तो वो आज पूछ रहा है इससे, ठीक है, जिज्ञासा दीदी से। तो क्या बताती है जिज्ञासा दीदी? ज्ञान, as we know that disease can be communicable और नॉन कम्युनिकेबल। हमने जाना था बेटा लास्ट वर्कशीट में जो डिजीज़ होती है वो कम्युनिकेबल भी होती है और नॉन कम्युनिकेबल भी, मतलब कि कोई तो आंतरिक तरीके से होती है और कोई बाहरी तरीकों से होती है, ठीक है। Many microbial agent can move from an affected और infected person to a healthy person in many ways. जो माइक्रोबियल एजेंट होते हैं यानी कि जो रोगाणु होते हैं वो एक आ, मतलब बीमार व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति तक कई तरीकों से पहुंचते हैं। These disease causing micro organism known as pathogens, ठीक है। तो जो ये डिजीज़ मतलब के कारण बनते हैं बीमारी के, उनको हम पैथोजन बोलते हैं, हमने पढ़ा था। और ये are able to spread through various means, और ये कई तरीक़ों से हमारे शरीर में जा सकते हैं, जैसे कि एयर के थ्रू, वाटर के थ्रू या फिजिकल कॉन्टैक्ट के थ्रू, ठीक है। The means of spread also affect the area and place at which a disease spread. और ये पेस है, सॉरी ये पेस मतलब होता है गति। तो जो ये साधन है इसके, कि जिस साधन से ये फैलते हैं वो उससे हमें ये पता चलता है ये कितने जल्दी फैलेगा और कितनी दूर तक फैल सकता है। जैसे कोरोना वायरस है बेटा, देखो चाइना में हुआ था, चीन कितनी दूर है संसार में, और वहाँ से वो यहाँ तक आ गया क्योंकि ये एयर से फैलने वाली डिजीज़ थी, ठीक है, छूने से भी फैलने वाली डिजीज़ थी, तो इतनी जल्दी से फैलती थी ये कि वायु में फैल जाती तो सबको हो जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से बता सकते हैं हम कि फैलने का अगर जो तरीका है उससे हम ये बता सकते हैं वो बीमारी कितनी दूर तक फैल सकती है। ओके, अब यहाँ पर देखो बेटा, means of spread of various infectious disease, तो अब उनके तरीके कौन कौन से हैं? तो इन्फेक्शियस और communicable disease can be spread from an infected person to a healthy person by different agency, means और मोड्स, ठीक है। तो जो ये इन्फेक्टेड पर्सन है इनसे वो कई तरीक़ों से फैल सकता है, ठीक है, जैसे कि थ्रू कम्युनिकेटेड एयर, तो एयर के थ्रू फैल सकता है, by sneezing, coughing, the microbe spread into air and enter into the body like common cold, tuberculosis और निमोनिया एक्सेट्रा, ठीक है। तो जो एयर के थ्रू फैलती है गंदा अगर पानी होगा, गंदी अगर हवा होगी, उसमें अगर कोई व्यक्ति है वो छींकता है या मतलब कि खांसता है तो उसमें जो एजेंट होते हैं, मतलब जो सूक्ष्म जीव होते हैं उसके छींकने या खांसने वाले ड्रॉपलेट के अंदर, और वो वायु में अटक जाएंगे और दूसरा उसमें सांस लेगा तो वो उसके शरीर में जा सकते हैं। और जैसे कि उससे कौन कौन सी बीमारी हो सकती है, कॉमन कोल्ड, ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है, और न्यूमोनिया। ओके, फिर थ्रू कंटे-, कंटेमिनेटेड वाटर, अगर पानी हम गंदा पी लेते हैं गंदा, तो microbes enter in our body पानी के थ्रू जब हम पीते हैं और खाने से, ठीक है, ईटेड पॉल्यूटेड, ठीक है, eating polluted and contaminated water और फूड, खाने से भी गंदा खाना गंदा पानी पी लेंगे तो हैजा जैसी यानी कि कोलेरा और अमीबिक डिसेंट्री, ठीक है, तो पेचिस जैसी बीमारियां हमें हो सकती हैं। उसके बाद थ्रू कंटेमिनेटेड मेडिकल इक्विपमेंट, और बेटा जो इक्विपमेंट इस्तेमाल होते हैं मेडिकल, अगर वो गंदे होंगे तो मतलब उनसे हो सकता है, जैसे कि एक रोगी को इस्तेमाल किए वो, जैसे सुई हो गई, ग्लव्स हो गए, थर्मामीटर हो गया, एक का फीवर चेक किया और दूसरे का भी उसी से कर दिया, तो उसको क्या हो सकता है, बीमारी हो सकती है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट है बेटा वेक्टर्स। वेक्टर्स होते हैं जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक उसे ले जाने का कार्य करते हैं, जैसे मच्छर हो गए, कुत्ता हो गया, एक पहले एक कुत्ता ही उसने एक, अ, बीमार व्यक्ति को काटा तो उसके शरीर में घुसे, फिर उसके शरीर से किसी और को घुस जाएंगे, ठीक है। तो some infected organism like dog, cats, monkey और mosquitoes spread the disease to a healthy person when they bite them like rabies, malaria, dengue, yellow fever etcetera. तो इतने तरीके की बीमारियां हो सकती हैं। कुत्ते के काटने से, इनसे क्या होता है, मच्छर के काटने से मलेरिया होता है, रेबीज हो जाता है कुत्ते के, बंदर के, इनके काटने से, डेंगू हो जाता है डेंगू वाले मच्छर के काटने से, ठीक है। फिर थ्रू सेक्सुअल कॉन्टैक्ट, ठीक है, तो फिजिकल कॉन्टैक्ट में आने से भी होता है बेटा, जैसे सिफिल्स हो गए, AIDS spread by sexual contact with infected person, ठीक है, अगर किसी को एड्स है और उसके साथ अगर कोई सेक्सुअल कॉन्टैक्ट है तो उससे उस व्यक्ति को हो सकता है। AIDS virus can also spread by infected blood transfusion, और किसी एक व्यक्ति को एड्स है तो उसके, उससे अगर हम कोई ब्लड लेते हैं तो भी उस, उसके थ्रू किसी को उससे मतलब कि दूसरे व्यक्ति को चला जाएगा जो उसका ब्लड लेगा। और क्या होता है, mother to child during pregnancy, और अगर किसी मदर को एड्स है तो उससे उसके बच्चे को भी चला जाएगा वो एड्स, ठीक है। तो इतनी घातक बीमारी होती है ये। थ्रू फिजिकल कॉन्टैक्ट, और फिजिकल कॉन्टैक्ट से भी होता है। Some disease spread when we use the cloth, food etcetera used by infected person, ठीक है। और अगर बेटा किसी एक व्यक्ति के जो कपड़े वगैरह हैं हम उसको इस्तेमाल कर ले, अगर उसको स्किन की प्रॉब्लम है, त्वचा की खाज, खा, दाद, खाज, खुजली की, तो हमें भी हो सकती है वो, जैसे कि स्केबीज, फंगल और इन्फेक्शन इत्यादि उससे हो सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखो बेटा दिखाए गए हैं अलग-अलग तरीके, फिजिकल कॉन्टैक्ट में आने से, एयर के थ्रू, या फिर इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट कपड़े वगैरह या उनके बर्तन इस्तेमाल करने से, या खाना जो उसने खाया उसी का जूठा खा लिया जो बीमार व्यक्ति है उससे, ठीक है, सभी से नहीं, जो बीमार है सिर्फ, मच्छर आदि के काटने से फैल सकता है, जानवरों के काटने से, ओके।
जिसको रेबीज़ हो और वो जानवर काटेगा तो। अब नेक्स्ट देखो बेटा यहाँ पर क्या है, नेक्स्ट है एड्स। एड्स बहुत घातक बीमारी है, तो इसके लिए ही हमें टॉपिक दिया है एड्स का। इसकी फुल फॉर्म क्या है, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, ये इसकी फुल फॉर्म है, एक नंबर में आ जाती है। फिर कारण क्या है, रेट्रोवायरस यानी कि H I V, retrovirus H I V से ये फैलता है, इसकी भी फुल फॉर्म आ जाती है, ह्यूमन डेफिशिएंसी इम्यूनो वायरस होता है ये, ठीक है। अब मेथड ऑफ ट्रांसमिशन, तो एड्स फैलता कैसे है, तो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से हमने बात की थी अभी, ब्लड ट्रांसफ्यूजन यानी कि एक जो इससे इन्फेक्टेड पर्सन है उसका ब्लड लोगे तो भी, और use of infected needle blade उसके द्वारा जो इस्तेमाल की गई है उन उनको अगर कोई और भी इस्तेमाल कर ले, या फिर माता से बच्चे को हो सकता है, ठीक है। अब प्रिवेंशन कैसे हो सकती है ये तो जान लिया हमने, फैलेगा कैसे, अब बचाव कैसे कर सकते हैं। Avoiding transfusion of infected blood, जिसको हो रखा है उसके ब्लड को लेने से बचना। डन बाय चेकिंग इफ, और उसका ब्लड चेक करना चाहिए जिसका हम ले रहे हैं पहले कि कहीं उसको एच I we negative तो नहीं है उसका ब्लड, ठीक है। फिर always use disposable needle and syringe, और जो सीरिंज होती है वो एक व्यक्ति को ही लगनी चाहिए, हर एक व्यक्ति को वही वाली सीरिंज नहीं लगानी चाहिए। Avoid same razor used in the salon, और हमें क्या है सेम रेजर को यूज़ करने से बचना चाहिए। जैसे सैलून वगैरह है बेटा, उसमें जेंट्स बनवाते हैं, वो अगर एक ही ब्लेड से सभी की दाढ़ी बना देता है तो हो सकता है उसमें भी चांसेस होते हैं, ठीक है। अगर कोई एड्स से इन्फेक्टेड होगा और दूसरे को इस्तेमाल कर दिया उसी का ब्लेड तो हो जाएगा, ओके। अब बात करते हैं हम क्वेश्चन आंसर की। What are the modes of transmission of disease, तो डिजीज़ को फैलने के कारण क्या हैं, हमने ये सारे पढ़े बेटा अभी, A B C D E F, ठीक है, आप ये सारे लिख दोगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, write two examples of each disease that can spread through water air vectors, ठीक है। तो देखो यहाँ पर एयर से फैलने वाली common cold, tuberculosis, pneumonia, water से फैलने वाली कोलेरा और एमेबिक डिसेंट्री, और वेक्टर से yellow fever, dengue, malaria, rabies, ठीक है। तो ये आप लिख सकते हो एयर, उसके आगे डिजीज़, या फिर लिख सकते हो एयर कोज्ड डिजीज़, फिर बीमारियों के नाम, फिर वाटर कोज्ड डिजीज़, फिर वेक्टर कोज्ड डिजीज़, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, what is the full form of AIDS, तो देखो ये आ गई एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी, ठीक है। आप लिख दोगे the full form of, the full form of AIDS is, ये लिख दोगे सारा, ठीक है। फिर what are the methods of prevention of AIDS, तो प्रिवेंशन के मेथड क्या हैं, तो प्रिवेंशन के ये थ्री पॉइंट्स आप इसमें लिख दोगे। ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में इतने, अपना नेक्स्ट टॉपिक जो होगा हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.